तो फानलिली दोस्तो यमा कंपनी पहली 125 शेसी को हमारे Indian Tooler Market पे लॉण्च करने ही जा रही है तो आज किस वीडियो पे दोस्तो आम लोग इस वीडियो के बारे में complete details से बात करेंगे किस बाइक को दोस्तो कब तक हमारे इंडियन टूलर मार्केट पे लॉंच कर दिया जाएगा अगर लॉंच कर जाएगा तो इसकी प्लैजिंग क्या कुछ रहने वाली है साथी साथ दोस्तो बाइक में आप लोग को क्या कुछ फीचर्स मिलेंगे जैसे दोस्तो सबसे बड़ी बात तो ये है कि इस बाइक पर आप लोग को सिंगल चैनल एवेस देखनी को मिलने वाला है जिया धोस्तो इस बाइक पर आप लोग को जाल बविली घचानल इविच्ट आप दो Cassip लेकिन दोस्तों बाइक पे जो आप लोग को USB charging point दिया जाएगा जिससे दोस्तों आप लोग अपने phone वेगरा को charge कर पाएंगे और safety wise दोस्तों बाइक पे आप लोग को side stand engine का top sensor तो मिलेगा ही बात कर जाएं दोस्तों engine के बारे में तो इस बाइक पे दोस्तों आप लोग को 125 एसी के engine दी जाएगी जिसमें के दोस्तों लगबग आप लोग को 10.5bhp तक की power और 9.7Nm तक का आप लोग को torque देखने को मिलेगा जो कि यह जो बाइक दोस्तों यह 5-speed gearbox के setup के साथ आएगी ज इसमें दोस्तों आप लोग को सिर्फ औसिफ self start ही दी जाएगी बाइक में आप लोग को कोई भी कीग स्टार्ट देखने को नहीं मिलने वाली है मालेज के बारे में बात करी जाए तो लगबग दोस्तों आप लोग को 60 प्लस जो इस बैक से मालेज देखने को मिलेगा वहीं launch के बारे में बात करी जाए तो इस बैक को दोस्तों कहा जा रहा है कि 2025 तक में हमारे इंडियन टूलर मार्केट को launch किया जा सकता है प्राइसिंग के बारे में बात करी जाए तो लगबग दोस्तों आप लोग को 1,15,000 रुपए से लेकर 1,25,000 रुपए के आज पास में आप लोग को on road देखने को मिलेगी तो आपका क्या opinion है दोस्तों इस बैक को लेकर नीचे coin box पे अपना opinion जरू लिखेगा और इस वीडियो को भी दोस्तों अब हम लोग फिलाल end करते हैं तो आई होब आप लोग को ये जो वीडियो है या आप लोग को पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दिजएगा चैनल को अगर आप लोग कहली बारा है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिजएगा तो इस वीडियो में दोस्तों फिलाल इतना या मिलते हम लेगी वीडियो में